नमस्कार दोस्तों, राजस्थान पुलिस 2021 सामान्य विज्ञान टेस्ट सीरीज सेकंड में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? खून में हीमोग्लोबिन, पेशाब में शक्कर, वातावरण में ध्वनि, वायु में कण। इनमें से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा? वातावरण में ध्वनि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? संवेग संरक्षण का नियम, जड़त्व का नियम, गतिशीलता का नियम और इनमें से कोई नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा जड़त्व का नियम। कौन सा हो जाएगा? जड़त्व का नियम। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुन के बुलबुले श्वेत प्रकाश में देखने पर रंगीन दिखाई देते हैं, इस घटना का कारण है। जो साबुन है, साबुन में बुलबुले में श्वेत प्रकाश दिखाई देता है, वो किस कारण से दिखाई देता है? प्रकीर्ण के कारण, व्यतिकरण के कारण, विक्षेपण के कारण और ध्रुवण के कारण। इनमें से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यतिकरण के कारण। कौन सा हो गया? व्यतिकरण। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर लेता हूं। अगला क्वेश्चन है फोर्थ क्वेश्चन, मनुष्य के लिए शोर की सहन सीमा करीब करीब होती है। जो ध्वनि होती है उस ध्वनि को हमारा जो मनुष्य के कान हैं कितने डेसिबल तक सहन कर सकते हैं? 45 डेसिबल, पिचासी डेसिबल, 125 डेसिबल और 155 डेसिबल। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 85 डेसिबल। कितना? 85 डेसिबल। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेगिस्तान में मरीचिका जैसी घटना का कारण है। मरीचिका, मरीचिका का मतलब ये होता है सड़क के ऊपर जब हम गर्मियों के दिनों में जाते हैं तो देखते हैं सौ, लगभग 100 मीटर या 50 मीटर के करीब हमें पानी की तरह कुछ दिखाई देता है, उसे कहते हैं हम मरीचिका। तो इसके ऑप्शन है प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, प्रकाश का प्रकीर्णन और प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विद्युत चुंबक नरम लोहे के बनाए जाते हैं क्यों? जो विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं वो नरम लोहे के ही क्यों बनाए जाते हैं, इसका क्या कारण है? इसका कारण है कम चुंबकीय प्रवृत्ति तथा कम धारणशीलता के कारण, अधिक चुंबकीय प्रवृत्ति तथा कम धारण क्षमता के कारण, अधिक चुंबकीय प्रवृत्ति तथा अधिक धारण क्षमता के कारण, कम चुंबकीय प्रवृत्ति तथा अधिक धारण क्षमता के कारण। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अधिक चुंबकीय प्रवृत्ति तथा अधिक धारण क्षमता के कारण, ये वाला। ठीक है, इसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बर्फ पानी पर क्यों तैरता है? बर्फ का पानी के ऊपर तैरने का क्या कारण है? इसके ऑप्शन है, बर्फ में वायु भरा होता है, बर्फ का घनत्व पानी से कम होता है, पानी बर्फ से ज़्यादा गहरा होना, बर्फ का घनत्व पानी से ज़्यादा होना। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों बर्फ, बर्फ का घनत्व पानी से कम होना।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्तनों में नॉन स्टिक सतह के लिए प्रयुक्त होता है, कौन सी धातु लगाई जाती है? कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? टेरिलीन, डेक्रॉन, टेफ्लॉन और फ्रियोन। इनमें से कौन सा हमारा करेक्ट आंसर होगा? चलो देखते हैं। हमारा करेक्ट आंसर होगा टेफ्लॉन। कौन सा हो जाएगा? टेफ्लॉन दोस्तों, जो बर्तनों में नॉन स्टिक सतह के लिए प्रयुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? कौन सा? ओ सोलह, एन चौदह, सी बारह, एच वन। इनमें से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हमारा करेक्ट आंसर है सी बारह, यानी कि कार्बन बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित यौगिकों में से किसे कास्टिक सोडा के रूप में भी जाना जाता है? Sodium nitrate N A C L, sodium hydroxide N A N O four. इनमें से हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सोडियम हाइड्रोक्साइड। कौन सा? Sodium hydroxide. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल मिश्र धातु है। जो पीतल होता है वो किन किन दो तत्वों से मिलकर बना होता है? तांबा एवं लोहा, जस्ता एवं लोहा, तांबा एवं जस्ता, लोहा एवं निकल। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों तांबा एवं जस्ता, इनके द्वारा पीतल का निर्माण होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? कौन से वैज्ञानिक हैं जिन्होंने पेनिसिलिन की खोज की थी? Edward Jenner, Banting, Leeuwenhoek, Alexander Fleming. इनमें से पेनिसिलिन की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे वो थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। कौन से थे? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग थे। इन्होंने पेनिसिलिन टीके की खोज की थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फेफड़ों को ढकने वाला आवरण कहलाता है। जो फेफड़े हैं उनको ढकने का जो आवरण होता है उसे क्या कहते हैं? सेबम, पलूरा, आंसू और सिरोसा। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पलूरा। कौन सा? Pleura, B option. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है छियालीस, अड़तालीस, बावन और अनिश्चित। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर्टी सिक्स। कौन सा? Forty six. नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमक्खी और कीड़ी किस वर्ग से संबंधित हैं? कीट, कीटाणु, टिड्डा और इनमें से कोई नहीं। तो मधुमक्खी और कीड़ी का जो वर्ग होता है वो होता है कीट वर्ग। कौन सा होता है दोस्तों? कीट वर्ग। कौन सा? कीट वर्ग हो जाएगा इसका आंसर, परफेक्ट आंसर कीट वर्ग।